दोस्तों, आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है साउंड क्राफ्ट का EFX 12 mixer. दोस्तों, आज मैं आपको इस mixer के बारे में बताऊंगा, इसमें क्या-क्या फीचर है, क्या-क्या इक्विपमेंट हम किस में यूज कर सकते हैं, इसमें sound setup के दौरान हमें क्या-क्या सेटिंग करनी चाहिए, इसके बारे में भी वीडियो में बनाऊंगा। आप सभी इस पूरी वीडियो को ध्यान से देखें, एक भी टॉपिक को छोड़े ना। मैं आज इस पूरे mixer के बारे में एक ऐसी जानकारी दूंगा जो शायद अभी तक किसी ने यूट्यूब पर नहीं दी होगी। तो दोस्तों, मेरा नाम mohit dwivedi और आप देख रहे हैं mtechsound। दोस्तों, आपको ऐसी ही जानकारी चाहिए तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो आइए शुरू करते हैं। स्टार्टिंग होती है यहाँ से। यहाँ से कहने का अर्थ ये है कि ये आपका मेन फेडर होता है, यानी कि मेन फेडर ये आपका राइट या लेफ्ट होता है और ये होते हैं आपके दोनों आउटपुट मेन। ठीक है, सभी शुरुआत यहाँ से करते होंगे कि चैनल आपको यहाँ से इंसर्ट करना है, बट मेरा शुरुआत यहाँ से। वीडियो ज़्यादा देर तक ना हो इस वजह से मैं थोड़ा फास्ट बताऊंगा आप सभी को। ठीक है, तो ये हो गया दोनों मेन, यहाँ से मेन आउटपुट होगा। दो ही मेन होते हैं इसमें और कोई मेन आउटपुट नहीं है, यानी कि आप XLR के थ्रू आउटपुट करवा सकते हैं। उसके बाद आपका ये होता है इंडिकेटर, जिसमें कि आप जब इस पूरे प्रोग्राम के दौरान इस mixer को यूज़ करेंगे तो आपका जो ये आप देख सकते हैं इंडिकेटर, इसमें आपको ज़ीरो डीबी मेंटेन करके चलना है, यानी कि ज़ीरो से थोड़ा ही ऊपर जाए बट रेड पे ना जाए, पीक पे नहीं जाना चाहिए। अब ये हो गया आउटपुट का सेक्शन। अब बताते हैं सबसे फर्स्ट कि आपको जब sound setup यूज करना है उस कंडीशन में मैं इसको बता रहा हूँ आपको। आपको सबसे फर्स्ट इसको ज़ीरो डीबी पे मेंटेन करना है। ज़ीरो डीबी आप देख सकते हैं यहाँ पे ज़ीरो दिया हुआ है, आपको इतने पे। इसके बाद क्या करते हैं, हमने यहाँ पे इंसर्ट दिया, किसी भी माइक को इनपुट किया इसमें, ये है बारह नंबर का चैनल, आपने इसमें किसी भी माइक को इनपुट किया, उसके बाद इसका गेन आपने हाफ रख दिया। उसके बाद ये मैटर करता है कि आपने इसमें किस पर्पज़ का माइक यूज किया है। सपोज that आपने इसमें जो है, जो आपके कथावाचक हैं या जो मेन सिंगर है उसका माइक आपने इसमें इनपुट किया। उस कंडीशन में आपको क्या करना है, उस कंडीशन में आप उसके हिसाब से उसका जो एच एफ हाई फ्रिक्वेंसी है उसको सेट कर दें। उसके बाद इसको आप सेंटर में रहने दें। इसके ऊपर यानी कि इस नॉब के ऊपर आपको अगर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं। उसके बाद आपका जो ये है मिड, मिड भी आपको कम से कम ही रखना है, ज़्यादा मिड से आवाज़ फटने लगती है। उसके बाद मिड से सीटी की भी जो सुविधा असुविधा है वो देखने में आती है। उसके बाद ये आपका बेस है, आपका जो मेन सिंगर है या जो भी है जिसके खातिर ये माइक आप सेट कर रहे हैं उसको बेस कितना चाहिए आप उस हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं। उसके बाद ऑक्स, ऑक्स के बारे में भी एक बहुत, यानी कि ऑक्स से हम कई काम कर सकते हैं। इसके बारे में आपको वीडियो चाहिए तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं। उसके बाद आता है आपका इफ़ेक्ट। अगर आपका सिंगर इफ़ेक्ट चाहता है तो जितना इफ़ेक्ट चाहता है आप उसको उतना दे सकते हैं। इफ़ेक्ट के बारे में भी आपको इस mixer के इफ़ेक्ट के बारे में जानकारी चाहिए तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं, मैं उसका एक वीडियो अलग से बता दूंगा और समझा भी दूंगा। आगे आते हैं पैन। पैन को आपको सेंटर में रखना है। मैं जो सेटिंग बता रहा हूँ बहुत ही सादी और साधारण बता रहा हूँ। उसके बाद अब आती है बारी आपको, यहाँ से आपने जीरो डीबी सेट कर रखा है। अभी आपको फेडर धीरे धीरे बढ़ाना है ऊपर की ओर, जहाँ तक कि सीटी ना आए। हो सकता है आपको पूरा बढ़ाना पड़े, उसके बाद भी वो यानी कि सीटी नहीं आ रही है और वो आवाज़ ज़्यादा मांग रहा है तो आपको थोड़ा सा गेन भी बढ़ाना पड़ सकता है। ठीक है, इस कंडीशन में आपका ये हो गया मेंटेन। अब इसमें क्या चाहिए आपको जानकारी, आप समझ लीजिए कि आपको गिटार या बैंजो या फिर कीबोर्ड या ऑक्टापैड ऐसे इंस्ट्रूमेंट यूज करना है तो साधारण भाषा में तो आप डायरेक्ट इसमें इनपुट कर सकते हैं, बट उन सभी को अनबैलेंस से बैलेंस करने के खातिर डीआई बॉक्स आते हैं। अब ये आप वहाँ तक ना जाएं, आप डायरेक्ट इसमें इनपुट कर सकते हैं। हो सकता है गेन आपको थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ाना पड़े, उस कंडीशन में आप गेन बढ़ा सकते हैं। और फेडर को सारी सेटिंग करने के बाद, जैसे कि आपने इतने पे कर लिया सेटिंग सबका, उसके बाद आपको आवाज़ आगे या पीछे सेट करना है, इनको नहीं टच करना। जिस जैसे कि आपने इसमें माइक सेट किया, इसमें भी इसमें भी सारे में माइक आपने यूज़ किया, जिस माइक से सीटी आ रही है आप उसको थोड़ा सा पीछे करें या फिर उसका गेन जो है थोड़ा सा कम करें, या फिर हो सके तो थोड़ा सा मिड कम कर दें, सीटी की जो असुविधा है वो ख़त्म हो जाए। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी, आपको अपने इस mixer के कहीं भी एक पेज को, यानी कि किसी भी पेज को हटा के उसमें एक वायर इंसर्ट करके उसको टाइट कर देना है। इससे क्या होगा कि आप जब प्रोग्राम में यूज करें mixer को तो उस mixer का जो वायर है उसको आप ज़मीन में अर्थ करें, ताकि mixer से जो थोड़ा सा करंट होता है एसी वो ना मारे। और दूसरा चीज़, आपके जो भी प्रोग्राम में इधर उधर का वायर है फालतू का, वो हमिंग अगर पैदा करता है तो उस हमिंग को ये ख़त्म कर देता है। तो दोस्तों aaj ki video यहीं तक थी। अगर आपको इस mixer के किसी भी पार्ट के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो आप हमसे कमेंट में ज़रूर बताएं। आपको इसमें बहुत सारी जानकारियाँ दी जाएंगी आगे।
यदि आप वीडियो को कंटिन्यू करते हैं, देखते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, तो आपको ऐसी ऐसी महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी जाएंगी जो शायद किसी ने दी होगी आज तक। जैसे कि आपको ऑक्स से क्या-क्या फ़ायदा है, ऑक्स को हम कई तरीके से यूज कर सकते हैं। उसके बाद इसी mixer में हम दो इफेक्ट एक साथ कैसे यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास जो ग्रुप आउटपुट है, यानी कि वो मॉनिटर आउटपुट है, इन सभी से हमारा क्या वास्ता है, इसको हम कैसे यूज़ करें। इसमें ऑक्स के थ्रू हम अपना जो भी मॉनिटर का सेटअप है वो कैसे कर सकते हैं, ऑक्स से हम हॉर्न की सेटिंग कैसे कर सकते हैं, ऑक्स में हम दूसरा इको कैसे यूज़ कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। उसके बाद बात आती है कि आपको ये जो एमएफ में एक वाइट नॉब दिया होता है, इसका क्या काम होता है, विस्तार में जानकारी चाहिए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। उसके बाद इसकी इको जो इफेक्ट का सेटिंग होता है, इसमें तो जितने भी इफेक्ट दिए हुए हैं बत्तीस इफेक्ट हैं, आपको उन सारे इफेक्ट के बारे में एक एक करके जानकारी चाहिए तो आप चैनल में जो है विजिट करें और हो सके तो कमेंट में ज़रूर टाइप करें, मैं इस पर वीडियो बनाने की कोशिश ज़रूर करूँगा। दोस्तों आज की वीडियो रही इस mixer के बारे में। अब बात करते हैं दूसरे वीडियो के बारे में। आने वाली वीडियो में मैं आपको इसी mixer में समझाऊंगा कि आप इसमें दो इफेक्ट एक साथ कैसे यूज करें। दोस्तों हमारा एक और चैनल है मोहित हाईफाई डीजे, जिसको आप जाके सब्सक्राइब कर सकते हैं। उस चैनल पर दोस्तों आपको डीजे से संबंधित और अभी तक तो उस पर sound sound system से संबंधित भी वीडियो आ रही थी, बट आप उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। उस पर अब सिर्फ और सिर्फ डीजे से संबंधित वीडियो आएंगी और ये जो mtechsound है इस पे sound से संबंधित वीडियो आएंगी। तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।